नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के लिए डिफेंस सेक्टर से एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आ रही है। दरअसल यह न्यूज़ जो है, एक जे एफ सेवेंटीन नाम का एक फाइटर जेट है चाइना का, उसमें एक इंजन लगा है जिसको आर डी थर्टी थ्री बोलते हैं। ये R D thirty three engine रूस का है। अब ये समझ लीजिए कि जो अब ये रूस का इंजन है, ये अब भारत में बना करेगा। अब सोचिए, J F seventeen fighter jet China का है, जिस च-, जो चाइना असेंबल करवाता है पाकिस्तान से, पाकिस्तान में। इसमें 25% चाइना ने इसको खुद मैन्युफैक्चर किया है, 50% का चीज़ें दूसरे देशों से इन्होंने ले रखी हैं, 25% टेक्नोलॉजी इन्होंने कहीं से ख़रीदी है। उसके बाद इन्होंने एक कंप्लीट फाइटर जेट बनाया है। उसका सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है? इंजन, वो रूस से आता है। और जो चीज़ रूस से आती है, अब वो सोच लीजिए इंडिया में बनेगा। इंडिया में इसलिए बन रहा है क्योंकि रूस के ऊपर इतने ज़्यादा सैंक्शन लगे हुए हैं कि उसके बने हुए इंजन को कोई दूसरा देश खरीद नहीं सकता है। इसलिए चाइना को भी पिछले 2 सालों से कोई इंजन मिला ही नहीं कि वो अपने नए फाइटर जेट तैयार कर सके। तो अब इसको जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो भी कॉन्ट्रैक्ट होना था वो इंडिया को इसका कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है। इंडिया की एक कंपनी है H A L, Hindustan Aeronautic Limited, उसको ये कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है। तो अब ये समझ लीजिए, ये जो इंडिया को कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है, इससे चीन और पाकिस्तान दोनों की नींद उड़ गई है, क्योंकि ये उनका फाइटर जेट था और फाइटर जेट में जो इंजन लगा हुआ है, भारत क्या है, भारत उनके लिए एक दुश्मन देश है। और एक दुश्मन देश अगर हमारे कोई फाइटर जेट का इंजन बना रहा हो और वो हमें अपने फाइटर जेट में यूज करना हो तो सोचिए क्या हाल होगा। इसीलिए उनकी नींदें उड़ गई हैं कि अब जे एफ सेवनटीन का करेंगे क्या वो, क्योंकि वो सोचते थे इसको हम जे एफ सेवनटीन को इंडिया पे लड़ाई के वक्त यूज करेंगे और दूसरा इसको दूसरे देशों को हम बेचेंगे, जिससे हम काफ़ी कुछ कमाएँगे। अब भारत से ख़रीदेंगे तो क्या ये बेचेंगे और क्या भारत के खिलाफ इसको यूज कर पाएँगे लड़ाई में। अब ये समझ लीजिए कि इंडिया को ये जो R D thirty three engine बनाने के लिए रूस दे रहा है, इसकी टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र करेगा, तो इंडिया टेक्नोलॉजी भी इसकी पा जाएगा इसको बनाने के लिए। और हमारे पास जो मिग ट्वेंटी नाइन है, इसमें ये इंजन भी लग जाएँगे, जिससे उस मिग ट्वेंटी नाइन की लाइफ भी बढ़ जाएगी, जो हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। हमारे जो फाइटर जेट्स हैं इनकी लाइफ बढ़ेगी। कहीं ना कहीं अभी हमारे पास कुछ कमी भी है फाइटर जेट्स की, तो मिग ट्वेंटी नाइन जिनको हम पहले रिप्लेस करने के लिए सोच रहे थे, अगर उनकी इस इंजन को लगाने से लाइफ बढ़ जाती है तो ये तो भारत के लिए बहुत ही अच्छी बात है। साथ ही साथ जितनी भारत के लिए अच्छी बात है उतनी ही ये परेशान करने वाली बात है चीन और पाकिस्तान को, क्योंकि दोनों ही देश हमारे विरोधी हैं, हमारे दुश्मन देश हैं, ये हमारा कभी भला नहीं सोच सकते। अब ये सोच लीजिए कि जे, जे एफ सेवनटीन जो इंजन, ए, फाइटर जेट है चीन का, ये अपने आप में एक उड़ता हुआ ताबूत सा बन गया है, मतलब एक बेकार चीज़ हो गई उनके लिए, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इंजन होती है, वही दुश्मन बना रहा है, जिसके खिलाफ हमें लड़ना है उसी से सोचिए कि इंजन बनकर आ रहा है जो हम, जिससे हम लड़ाई करेंगे तो क्या होगा ये। अब इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि उनके मन में क्या चीज़ हो रही होगी। अच्छा, रूस ने भी तारीफ़ करनी पड़ेगी रूस को, कहीं ना कहीं रूस ने हमसे दोस्ती तो निभाई है, क्योंकि उसने ना चाइना पे विश्वास किया ना पाकिस्तान पे विश्वास किया, और कॉन्ट्रैक्ट दिया तो इंडियन कंपनी को दिया। ये तो बहुत बड़ी बात है। कहीं ना कहीं रूस हमारा सच्चा दोस्त है। रूस से हमें कई मौक़ों में काफ़ी फ़ायदा भी मिला है। कुछ जगह हमें थोड़ा बहुत उसके लिए कंप्रोमाइज़ भी करना पड़ता है, लेकिन ठीक है, ऐसे वक्त सबसे बड़ी चीज़ तो सामरिक होती है, यानी कि डिफेंस का सेक्टर जो होता है सबसे बड़ा होता है, और वहाँ पे अगर हमको सपोर्ट मिल रहा है रशिया का तो ये तो बहुत ही बड़ी बात है। ये दोस्ती ऐसे ही बनी रहनी चाहिए और इससे और ज़्यादा मजबूती आनी चाहिए। चाइना और पाकिस्तान को तो ऐसे ही परेशान होना चाहिए जैसे वो अभी हैं। हालांकि भारत किसी से भी लड़ाई नहीं चाहता है, ना चाइना से, ना पाकिस्तान से, ना ही किसी और देश से, लेकिन पाकिस्तान और चाइना तो दुश्मन ही मानकर चलते हैं, तो हमें अपने लिए तो उसी हिसाब से चीज़ें करनी पड़ेंगी जिससे हमें एक तकलीफ़ ना हो। दुश्मन टेंशन में रहता है तो बिल्कुल रहना चाहिए। दोस्तों, इससे जुड़ी हुई और जो अपडेटेड न्यूज आएगी मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।